Hello friends, welcome to the M2m classes. दोस्तों आज है29February और आज देखते हैं29February के महत्वपूर्ण current affairs. सुबह के फिक्स साढ़े छः बज चुके हैं और डेली क्लास सुबह साढ़े छः बजे होती है। देखो current affairs स्टार्ट करने से पहले महत्वपूर्ण जो न्यूज़ है आपके सामने इसको देख लेते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को उन चार अंतरिक्ष यात्रियों के नामों की घोषणा कर दी है जो इसरो का जो गगनयान मिशन भेजा जाने वाला है 2024-25 में, उसमें शामिल होने वाले हैं। तो ये चार अंतरिक्ष यात्री हैं, इन चारों के नाम देखो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो और फोटो में भी देख पा रहे होंगे इन चारों को। देखो एक है इसमें ग्रुप कैप्टन प्रशांत बालकृष्णन बालकृष्णन नायर, दूसरे हैं इसमें अंगद प्रताप, तीसरे अजीत कृष्णन और चौथे हैं इसमें शुभांशु शुक्ला। तो ये चारों अंतरिक्ष यात्री होंगे गगनयान मिशन में इसरो के में। और देखो इसमें अब आपके सामने डिटेल से समझने की कोशिश करते हैं कि इसरो और ग्लाव कोस्मोस यानी ये रूसी जो अंतरिक्ष एजेंसी है रोसकोसमोस, उसकी सहायक कंपनी है ग्लाव कोस्मोस। इसरो और ग्लाव कोस्मोस ने जून 2019 में चार अंतरिक्ष यात्रियों के प्रशिक्षण के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए थे, ठीक है। और चारों अंतरिक्ष यात्रियों ने फरवरी 2020 से मार्च 2021 तक रूस के यूरी गागरिन कॉस्मोनॉट प्रशिक्षण केंद्र में प्रशिक्षण किया था। और देखो गगनयान मिशन जो होगा ये तीन दिवसीय होगा और ये पृथ्वी से 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर जाएगा, ठीक है। और ये वहाँ पर अंतरिक्ष यात्री जाएंगे पृथ्वी से 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर और फिर इसके बाद ये समुद्र में लैंड करेंगे, यानी समुद्र में इन्हें उतारा जाएगा। तो काफ़ी अच्छा ये अनुभव होगा और काफ़ी अच्छा कदम है इसरो का, जो 2000 या तो 24 के एंड में जाएगा या 2025 की स्टार्टिंग में, ठीक है। इसका नाम रहेगा गगनयान। अब देखो स्टार्टिंग करते हैं पहले current affairs के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, शेयर भी कर दो। देखो पहली न्यूज़ है, हाल ही में पाकिस्तान में पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी है? आज तक पाकिस्तान में कोई भी महिला मुख्यमंत्री नहीं बनी है, तो पाकिस्तान की यह पहली महिला मुख्यमंत्री बनी है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज़ है ये। और देखो ये बनी है मरियम नवाज, ये नवाज शरीफ की बेटी है मरियम नवाज, और ये आ, पाकिस्तान में मुख्यमंत्री बनी है। देखो कुछ प्रमुख महिलाओं जो प्रथम रही हैं भारत में वो सभी जान लेते हैं कि जैसे देखो पहली महिला मुख्यमंत्री भारत में रही सुचेता कृपलानी, पहली महिला गवर्नर गवर्नर यानी राज्यपाल बनी भारत में सरोजनी नायडू, और पहली महिला मुख्यमंत्री इंदिरा गांधी बनी थी, सभी को पता होगा जवाहरलाल नेहरू की पुत्री थी ये। और सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज बनी थी फातिमा बीबी। याद रखना आज तक कोई भी सुप्रीम कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश नहीं बनी है, ये ओनली जज थी सुप्रीम कोर्ट में, ना कि मुख्य न्यायाधीश। और देखो हाई कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस बन चुकी हैं, ये लीला सेठ बनी थी। सुप्रीम कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश कौन बनी थी? लीला सेठ।
और हाई कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी? अन्ना अन्ना चांडी, याद रखना। और देखो ये पाकिस्तान के बारे में भी जान लो, महत्वपूर्ण न्यूज है कि पाकिस्तान के पंजाब प्रांत की महिला मुख्यमंत्री बनी है ये जो बनी है अभी मरियम नवाज, पाकिस्तान के पंजाब प्रांत की, और 26 फरवरी 2024 को शपथ ली है इन्होंने। और देखो इनके पिता नवाज शरीफ हैं और चाचा हैं शाहबाज शरीफ। शाहबाज शरीफ जो इस टाइम देखा जाए तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं। नवाज शरीफ पहले इनसे पहले रह चुके हैं प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री हैं। और देखो मरियम पाकिस्तान के किसी राज्य के मुख्यमंत्री बनने वाली ये पहली महिला हैं। और इनसे पहले देखा जाए तो बेनज़ीर भुट्टो जो है पाकिस्तान की पहली प्रधानमंत्री रह चुकी हैं। बेनज़ीर भुट्टो, इनकी हत्या हो गई थी, सभी को पता होगा इन्हीं के बारे में। अब देखो ये महत्वपूर्ण पॉइंट और समझो कि 100 अरब डॉलर की संपत्ति वाली पहली महिला कौन बनी है? तो फ्रांसुआ बेटन कोर्ट मायज ये बनी है 100 अरब डॉलर की संपत्ति वाली पहली महिला। और सीआईएसएफ की पहली महिला डीजी ये नीना सिंह है। चीनी उद्योग में सर्वश्रेष्ठ पर्यावरण अधिकारी का पुरस्कार जीतने वाली पहली महिलाएँ दीपा भंडारे। और भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार प्रीति रजक। और अर्जुन अवार्ड पाने वाली पहली घुड़सवार बनी है दिव्या कीर्ति सिंह। और सऊदी अरब सऊदी अरब के रियाद में जॉय अवार्ड 2024 से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला ये आलिया भट्ट हैं, अभिनेत्री हैं। सऊदी अरब के रियाद में जॉय अवार्ड से सम्मानित हुई हैं ये। और भारत की पहली महिला महावत कौन बनी है? पार्वती बरुआ। अब देखो दूसरी न्यूज है, हाल ही में साउथ एशिया के सबसे बड़े प्लांट का उद्घाटन कहाँ किया गया? साउथ एशिया का सबसे बड़ा प्लांट है ये और इसका उद्घाटन किया गया है कानपुर में, उत्तर प्रदेश के कानपुर में साउथ एशिया के सबसे बड़े प्लांट का उद्घाटन। और याद रखना 26 फरवरी को इसका उद्घाटन योगी आदित्यनाथ ने, नाथ ने किया है। और इसके बारे में जान लो कि एक यह डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग। और देखो इसको इसको किसने बनाया है? तो अडानी ग्रुप की कंपनी ने बनाया है, Adani defence and aero space company ने। और ये 500 एकड़ में फैला हुआ है। और इस प्लांट में क्या बनेगा? तो याद रखना काउंटर काउंटर ड्रोन बनेंगे इसमें। इसके अलावा खुफिया निगरानी और रिकी टेक्नोलॉजी एंड साइबर शिक्षा क्षेत्र के विकास पर भी काम किया जाएगा इसमें। आई फोर्सेज, पैरा पैरामिलिट्री फोर्सेज और पुलिस के लिए गोला बारूद भी बनेंगे। ठीक है, तो तीसरी न्यूज़ देखो, हाल ही में विश्व की पहली महिला वैदिक घड़ी का उद्घाटन कहाँ किया गया है? विश्व की पहली वैदिक घड़ी का, महिला नहीं सॉरी, विश्व की पहली वैदिक घड़ी का उद्घाटन तो ये किया गया है उज्जैन में, मध्य प्रदेश के उज्जैन में। इसमें जानो कि 1 मार्च को पीएम मोदी ने उज्जैन के जंतर जंतर मंतर पर बने 88 फुट ऊंचे टावर पर लगी वैदिक घड़ी का उद्घाटन किया वर्चुअली रूप से। और यह घड़ी वैदिक हिंदू पंचांग, ग्रहों की स्थिति, मुहूर्त और ज्योतिषी ज्योतिषीय गणना के बारे में जागर जानकारी प्रदर्शित करेगी।
और यह भारतीय मानक समय यानी आईएसटी और ग्रीनविच मीन टाइम भी दिखाएगी। देखो जीएसटी और आईएसटी में कितना फ़र्क है, याद रखना जीएमटी और आईएसटी में साढ़े पाँच घंटे का फ़र्क है। और इस घड़ी में दो सूर्योदय के बीच की अवधि को तीस भागों में विभाजित किया गया है और जिसका एक घंटा आईएसडी के अनुसार अड़तालीस मिनट का होगा। और मोहन यादव ने 9 नवंबर 2022 को वैदिक घड़ी की आधारशिला रखी है, याद रखना। और आपको यह बताना है कि ये मोहन यादव कौन है। गाड़ियों का ब्रांड राडो, गाड़ियों का ब्रांड राडो ब्रांड एम्बेसडर कौन बना है? तो कैटरीना कैफ बनी है। राडो ब्रांड की ब्रांड एम्बेसडर, जो गाड़ियों का ब्रांड है राडो, उसकी ब्रांड एम्बेसडर बनी है कैटरीना कैफ। और भारत की पहली डिजिटल जस्टिस क्लॉक कहाँ लॉन्च हुई है? तो गुजरात में, गुजरात के हाई कोर्ट में। और पहला यूनिटी मॉल बनेगा उज्जैन में। भारत की पहली हाइजीनिक फूड स्ट्रीट प्रसादम का उद्घाटन, ये भी उज्जैन में। देश का पहला आईआईटी सैटेलाइट कैंपस कहाँ विकसित होगा? तो ये भी उज्जैन में होगा, देश का पहला आईआईटी कैंपस। और भारत, भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क ये मध्य प्रदेश में जबलपुर में बनेगा। और भारत का पहला सोलर सिटी ये मध्य प्रदेश के सांची में। आगे न्यूज़ देखते हैं। शिक्षा मंत्रालय ने 2024-25 सत्र से कक्षा एक, एक में प्रवेश की आयु कितनी निर्धारित की है? 2024-25 के सत्र से ये निर्धारित की है कितनी आयु, आयु रहेगी कक्षा एक में प्रवेश के लिए? तो याद रखना ये छः वर्ष रहेगी। कितनी? छः वर्ष। देखो अभी शिक्षा मंत्रालय ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को 2024-25 सत्र से कक्षा एक में प्रवेश की आयु छः वर्ष से अधिक निर्धारित की है। और यह प्रावधान एनईपी यानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 और बच्चों का निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम दो हज़ार, दो हज़ार नौ के तहत किया गया है। और देखो हमारे शिक्षा मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान। पहली शिक्षा नीति आई थी उन्नीस सौ अड़सठ को। महत्वपूर्ण पॉइंट है ये, स्टार लगा लेना कि पहली शिक्षा नीति कब आई? उन्नीस सौ अड़सठ को, दूसरी आई उन्नीस सौ छियासी को और तीसरी 2020 में आई थी, सभी को पता होगा। और न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 किसकी सिफारिश पर लाई गई? तो याद रखना कस्तूरी रंजन, कस्तूरी रंगन समिति की सिफारिश पर। और इसमें फॉर्मूला क्या रहने वाला है? तो देखो five plus three plus three plus four ये फॉर्मूला रहेगा इसमें 2020 की जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है। तो इसमें कैसे किस हिसाब से रहेगा इसका मतलब भी बता देता हूँ मैं आपको। देखो इसमें फाइव का क्या मतलब रहेगा, जैसे सबसे पहले नर्सरी, फिर एलकेजी, फिर यूकेजी, फिर उसके बाद फर्स्ट, फिर सेकंड, इस हिसाब से पाँच से मतलब ये हो गया। फिर तीन से देखो, तीन से रहेगा दो, सेकंड के बाद आएगा थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ। फिर तीन, तीन का मतलब और समझ लो, फिफ्थ के बाद सिक्स्थ, सेवन्थ और एट्थ। फिर फोर देखो, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ, इस हिसाब से रहेगी ये न्यू एजुकेशन जो पॉलिसी है।
नेक्स्ट देखो अब क्वेश्चन, पैरा बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप 2024 में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? जो पैरा बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप हुई है 2024 में, उसमें भारत ने कितने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो देखो इसमें जीते हैं भारत ने तीन स्वर्ण पदक। ये जो B W F para badminton विश्व चैंपियनशिप 2024 में हुई है, ये कहाँ पर हुई है? तो याद रखना ये थाईलैंड के पटाया में हुई है और भारत ने इसमें तीन स्वर्ण, चार रजत और ग्यारह कांस्य पदक जीते हैं। जैसे कि प्रमोद भगत ने स्वर्ण जीता है, कृष्णा नागर ने जीता है और सुहास यथिराज ने जीता है। तो इन तीनों ने जीता है इसमें। अब देखो छठी न्यूज है, हाल ही में दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद का उद्घाटन कहाँ किया, कहाँ पर किया गया है? दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिदों में देखा जाए तो तीसरी मस्जिद ये किया गया है अल्जीरिया में। कहाँ पर? अल्जीरिया में। देखो अल्जीरिया ने दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी और अफ्रीका की सबसे बड़ी मस्जिद अल्जीयर्स की ग्रैंड मस्जिद का अनावरण किया है। देखो अल्जी अल्जीरियर्स यानी ये अल्जीरिया जो है अफ्रीका महाद्वीप का उत्तरी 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 देश है, याद रखना। ये भूमध्य सागर से अपनी सीमा बनाता है। जैसे मोरक्को है, अल्जीरिया है, ट्यूनीसिया है, लीबिया है, इजिप्ट है, ये ये सभी राज्य जो हैं, सभी देश जो हैं भूमध्य सागर से लगे हुए हैं। तो इसी में ये याद रखना अल्जीरिया ने दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिदों में देखा जाए तो तीसरे नंबर की मस्जिद बनाई है और जिसका उद्घाटन राष्ट्रपति अब्देल मज अब्देल मज अब्देल मदजीद तेबोने ने किया है। तो अल्जीरिया के राष्ट्रपति कौन है? अब्देल मदजीद तेबोने। और जामा अल जाजेर के नाम से मशहूर है ये मस्जिद जो है, जामा अल जाजेर का नाम दिया गया है इसको। अब देखो हाल ही में कौन सा राज्य दंगाइयों से नुकसान की भरपाई कराने के लिए विधेयक पेश करेगा? कौन सा राज्य दंगाइयों से नुकसान की भरपाई कराने के लिए विधेयक पेश करेगा? तो ये पेश करेगा उत्तराखंड। आपको पता होगा नौ नवंबर नौ नवंबर 2000 को बना था ये उत्तर प्रदेश से अलग हो अलग होकर के। एक नवंबर 2000 को बना था छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से, 9 नवंबर को उत्तराखंड और 15 नवंबर 2000 को बना था झारखंड उससे बिहार से। अब देखो उत्तराखंड के बारे में जानो कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने हिमालयन बास्केट लॉन्च किया है। समान नागरिक संहिता लागू करने वाला भी उत्तराखंड पहला राज्य बना है भारत में। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने नशे के खिलाफ धामी अभियान शुरू किया है। और देखो उत्तर प्रदेश उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है? पुष्कर सिंह धामी धामी है। उत्तराखंड सरकार ने बाहरी लोगों द्वारा कृषि भूमि खरीदने पर भी प्रतिबंध लगा दिया है।
अब देखो आठवीं न्यूज है, हाल ही में किसे 2023 जीडी बिरला पुरस्कार मिला है? किसको मिला है जीडी बिरला पुरस्कार 2023 का? और देखो दोस्तों, अगर आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आपको हमारी पीडीएफ मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में जाकर के इसकी लिंक दी हुई है, देख सकते हो। टेलीग्राम पर मिलेगी, टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, M2m classes नाम से है वो, ठीक है। तो उस पर आपको इस क्लास की पीडीएफ मिलेगी और डेली मिलेगी। क्लास भी डेली सुबह साढ़े छः बजे होगी आपके सामने, कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट मिलेंगे बीस पच्चीस मिनट में, ठीक है। तो देखो इसमें 2023 जीडी बिरला पुरस्कार जीता है, किसने मिल, किसको मिला है? तो ये अदिति सेन को मिला है। जानो अब डिटेल से कि शशि थरूर को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur से सम्मानित किया गया है। ये, ये जो पुरस्कार है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी मिल चुका है और ये अब शशि थरूर को मिला है फ्रांस का सर्वोच्च पुरस्कार Chevalier de la Legion d'Honneur. सत्तरवें बाफ्टा अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड ओपेनहाइमर ने जीता है। ओपेनहाइमर ने बाफ्टा अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का जो सतहत्तरवें दिए गए। और ग्यानवें अट्ठावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार जीता है गुलजार और राम भद्राचार्य ने। किसको मिला है ये अट्ठावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार? गुलजार और राम भद्राचार्य को। और देखो के पी, के पी पी नाम्बियार पुरस्कार से एस सोमनाथ को सम्मानित किया गया है, इसरो के प्रमुख हैं ये, याद रखना। और देखो नौवीं न्यूज है, यानी सेकंड लाइन लास्ट न्यूज है। हाल ही में किसे देश के नए लोकपाल के रूप में नियुक्त किया गया है? किसे देश के नए लोकपाल के रूप में? तो ये अजय माणिकराव खानविलकर को, अजय माणिकराव खानविलकर को। देखो इसमें न्यायाधीश अजय माणिकराव खानविलकर देश के नए लोकपाल होंगे और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने छह सदस्यों के साथ उनकी नियुक्ति की है। न्यायाधीश लिंगप्पा, लिंगप्पा नारायण स्वामी, न्यायमूर्ति संजय यादव और न्यायाधीश ऋतुराज अवस्थी लोकपाल के न्यायिक सदस्य होंगे। और देखो लोकपाल के अन्य सदस्य सुशील चंद्र, पंकज कुमार और अजय तिर्की होंगे, ठीक है। दसवीं न्यूज है अब आपके सामने, मार्च 2024 में गीता महोत्सव के पांचवें संस्करण का आयोजन कहाँ पर किया गया? गीता महोत्सव का पांचवा संस्करण तो देखो ये श्रीलंका में किया गया है। श्रीलंका में भारत का पड़ोसी है श्रीलंका। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का पांचवा संस्करण 1 से 3 मार्च तक श्रीलंका में आयोजित, आयोजित होगा। और अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2023 हरियाणा कुरुक्षेत्र में हुआ था और पार्टनर स्टेट असम था उसमें। और देखो अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव के बारे में जानो, इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ नवासी से, इसे राष्ट्रीय उत्सव घोषित किया गया था 2002 में। अंतर्राष्ट्रीय स्तर का दर्जा मिला इसे 2016 में और 2019 में यह त्यौहार देश के बाहर पहली बार मॉरिशस और लंदन में मनाया गया था 2019 में। तो ये भी फैक्ट हैं। 2023 में ऑस्ट्रेलिया में और अब 2024 में श्रीलंका में हो रहा है, यानी 2023 में हुआ था ये ऑस्ट्रेलिया में और अब श्रीलंका में 2024 में। अंतर्राष्ट्रीय गीता पार्क की स्थापना ब्रैम्पटन कनाडा में गांधी पीस प्राइज 2021 मिला गीता प्रेस गोरखपुर को। गांधी पीस प्राइज 2021 किसको? गीता प्रेस गोरखपुर को। नेक्स्ट देखो, फरवरी 2024 में दोस्ती 16 अभ्यास का आयोजन कहाँ पर हुआ है? दोस्ती 16 अभ्यास का आयोजन तो ये हुआ है मालदीव में। कहाँ पर? मालदीव में। इसमें जानते हैं कि दोस्ती एक्सरसाइज 2024 का सोलहवां संस्करण हुआ है। इंडिया इंडिया और मालदीव और श्रीलंका, इन तीन देशों ने इसमें भाग लिया है। किसमें? इंडिया, मालदीव और श्रीलंका ने संयुक्त रूप से दोस्ती अभ्यास जो किया है अभी, ठीक है। और पच्चीस, बाईस से पच्चीस फरवरी, यानी अभी ये हुआ नहीं है, स्टार्ट होगा ये बाईस से पच्चीस फरवरी को होगा, ठीक है। देखो क्वेश्चन में क्या है, कहाँ किया गया, कहाँ किया जाएगा, चलो ये समझ सकते हो, बाईस से पच्चीस फरवरी तक। और ये एक, सॉरी मैं क्या बोल जाता हूँ, बाईस से पच्चीस फरवरी तक हो चुका है, यानी पच्चीस फरवरी तो निकल चुकी है ना। और देखो इसमें ये एक द्विवार्षिक अभ्यास है, दो दिवसीय, द्विवार्षिक, सॉरी यानी दो वार्षिक, दो साल में एक बार होता है ये अभ्यास जो दोस्ती है। और पहली बार ये उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ, इक्यानवे में हुआ था और भारत और मालदीव के तटरक्षक बलों के बीच शुरू हुआ। फिर 2012 में इसमें श्रीलंका शामिल हुआ, ठीक है। इसमें भारत के आईसीजीएस समर्थ और आईसीजीएस अभिनय डोनियर हेलीकॉप्टर ने इसमें हिस्सा लिया। बांग्लादेश पर्यवेक्षक यानी कि ऑब्जर्वर कंट्री के रूप में हिस्सा ले रहा है इसमें, ठीक है। तो याद रखना इसमें शामिल हुए हैं इंडिया, मालदीव और श्रीलंका, और ऑब्जर्वर कंट्री के रूप में इसमें बांग्लादेश शामिल है। देखो इंडिया और श्रीलंका के बीच मित्र शक्ति, सिलिनेक्स अभ्यास ये दोनों होते हैं, मित्र शक्ति और सिलिनेक्स। इसके अलावा इंडिया और मालदीव के बीच एकुवेरन और ये एकता अभ्यास जो है ये दोनों होते हैं, ठीक है। अब ये प्रमुख अभ्यास हैं। डेजर्ट साइक्लोन इंडिया और यूएई के मध्य होता है जो राजस्थान में हुआ है। सहयोग काइजिन ये इंडिया और जापान के मध्य हुआ है। आयुथया ये एक्सरसाइज है इंडिया और थाईलैंड के मध्य हुआ है। और ये साइक्लोन एक्सरसाइज इंडिया और इजिप्ट के मध्य भी हुआ है। देखो डेजर्ट साइक्लोन तो इंडिया और यूएई के मध्य होता है, लेकिन ये साइक्लोन एक्सरसाइज जो है ये भारत और इजिप्ट के मध्य होता है। और देखो पूछा जाता है ये खंजर, खंजर के बारे में जानो कि भारत और किर्गिस्तान के मध्य होता है ये खंजर जो है, और हिमाचल प्रदेश के बकलोह में हुआ है ये। और स्ट्रीट फास्ट डिफेंडर जो है ये 2024 ये नाटो का है। डेजर्ट नाइट एक्सरसाइज ये इंडिया और फ्रांस का है। इसके अलावा ये यूएई में हुआ है, शायद यूएई भी है इसमें, अरब सागर के ऊपर हुआ है इसमें ये डेजर्ट नाइट जो है। और सदा तंसिक अभ्यास ये इंडिया और सऊदी अरब के मध्य हुआ है राजस्थान में। वायु शक्ति ये इंडियन एयरफोर्स का अभ्यास है, ये वायु शक्ति जो है पोखरण में हुआ है राजस्थान में। और मिलन एक्सरसाइज ये इंडियन नेवल जो फोर्स है उसके मध्य हुआ है विशाखापट्टनम में, उसका अभ्यास है ये मिलन जो है।
ठीक है, तो आज की अभी और है क्या? हाँ अभी और है क्लास में। ये देखो बारहवीं न्यूज और देखो, हाल ही में चांद के साउथ पोल पर उतरने वाला दूसरा देश कौन सा बना है साउथ पोल पर? तो देखो पहला तो भारत था, दूसरा बना है यूएसए चांद के साउथ पोल पर। और देखो इसमें प्राइवेट कंपनी ने ही उतार दिया है साउथ पोल पर चंद्रमा पर। तो देख सकते हो कि कहाँ एक देश पहुँचने में इतना टाइम और इतनी कठिनाइयों को झेलता है और कहाँ एक देश की प्राइवेट कंपनी भी उस जगह पर पहुँच जाती है, तो वो देश कितना आगे होगा। ठीक है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। 23 फरवरी को अमेरिका की ह्यूस्टन बेस्ड प्राइवेट कंपनी है ये, Houston based private company Intuitive Machines का लैंडर है ओडिसियस चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंड हो गया है और इसे 15 जनवरी 2024 को लॉन्च किया गया था। और ओडिसियस मून लैंडिंग करने वाला किसी प्राइवेट कंपनी का पहला स्पेसक्राफ्ट है, याद रखना। ओडिसियस मून लैंडिंग करने वाला किसी प्राइवेट कंपनी का पहला स्पेसक्राफ्ट है। अमेरिका दूसरा देश है जो चंद्रमा के साउथ पोल पर उतरा है। इससे पहले तेईस अगस्त तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस को भारत का चंद्रयान तीन जो था साउथ पोल पर सफल लैंडिंग किया था। और लैंडिंग से पहले ओ ओडिसियस के नेविगेशन सिस्टम में कुछ खराबी आई थी, जिसके बावजूद लैंडिंग कराई गई। ओडिसियस मून मिशन का मकसद चांद पर मौजूद धूल की स्टडी करना है। और देखो ओडिसियस जिस जगह पर लैंड हुआ है उसे मालापार्ट के नाम से जाना जाता है और जहां सूरज की रोशनी नहीं पहुंचती है। और याद रखना देखो भारत का जो लैंड हुआ था चंद्रयान थ्री, उसको शिव शक्ति पॉइंट दिया गया नाम। और देखो इसके बारे में ओडिसियस के बारे में कि यह इलाका उन जगहों की शॉर्ट लिस्ट में है जहां अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा यानी आर्टेमिस मिशन के तहत अंतरिक्ष यात्रियों को भेजने पर विचार कर रहा है। इक्यावन साल में पहली बार कोई अमेरिकी मिशन चंद्रमा पर उतरा है इक्यावन वर्ष के बाद। इससे पहले उन्नीस सौ बहत्तर में अपोलो सत्रह मिशन ने चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग की थी, याद रखना। देखो चंद्रयान तीन के बारे में और जान लो महत्वपूर्ण पॉइंट कि यह चौदह जुलाई को लैंड किया गया था और तेईस अगस्त को यह पहुंचा था। इसी वजह से राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाया जाता है तेईस अगस्त को। और ये सतीश धवन जो अंतरिक्ष केंद्र है इसरो का, उससे लैंड किया, उससे ये लैंड किया गया था, सॉरी लॉन्च किया गया था। और किस रॉकेट का इस्तेमाल हुआ इसमें, तो याद रखना L V M three M four, यानी इसे बाहुबली भी कह सकते हो, फैट बॉय भी नाम दिया गया है इसको, L V M three M four. और लैंडर था इसमें विक्रम, रोवर था इसमें प्रज्ञान। प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे इसमें पी वीर मथुवेल।
मुथुवेल, पी वीर मुथुवेल इसमें प्रोजेक्ट डायरेक्टर। और सी थ्री चंद्रमा पर जिस स्थान पर उतारा गया उसे नाम दिया गया शिव शक्ति पॉइंट। और आदित्य एल वन यानी लैग्रेंज पॉइंट फर्स्ट, इसके बारे में जानो कि ये भारत का पहला सूर्य मिशन है और इसे P S L V C सत्तावन के द्वारा छोड़ा गया है। और कहाँ से? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से ही। और इसमें सात पेलोड हैं इसमें। और प्र, प्र, प्रधान वैज्ञानिक है इसमें शंकर सुब्रमण्यम, प्रोजेक्ट डायरेक्टर है इसमें निगार साजी। ठीक है, तो दोस्तों आज इस तरह से 29February के current affairs कंप्लीट होते हैं। सभी को बताना है कैसे लगी क्लास, आप सभी को कैसे लगे current affairs, क्या कुछ सीखने को मिला, कोई राय कमेंट बॉक्स में बताओ। चैनल को सब्सक्राइब कर लो और शेयर भी कर दो सभी के बीच। और पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल है, डिस्क्रिप्शन में मिल डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप सभी को। टेलीग्राम चैनल है M2m class classes से, तो उसको ज्वाइन कर सकते हो, उस पर जा कर के मिल जाएगी आपको। ठीक है, तो कल मिलते हैं फिर एक मार्च के current affairs के साथ। तब तक पढ़ते रहो, बाय।